नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ कुछ कंपनीज के अपडेट के बारे में, कुछ कंपनीज के इन डेप्थ डिटेल्स के बारे में। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूसली इस तरीके से वीडियो पाने के लिए, क्योंकि मैं एज ए स्विंग ट्रेडिंग किस तरीके से बनेगा, कौन सा लेवल से बनेगा और साथ ही साथ मैं as a long term investor के लिए क्या राय होंगे उसके बारे में भी डिस्कशन करूँगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और TELEGRAM को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे मैं जितने सारे स्विंग ट्रेडिंग बनते हैं मैं पहले से आपको अपडेट आपसे दे देता हूँ। तो चलो देख लेते हैं आज के कुछ स्टॉक के डिटेल्स के बारे में। सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा एम सुमी के बारे में। एम सुमी मतलब Motherson Sumi intern sorry Motherson Sumi Wirings India Limited. देखिए Motherson Sumi International Limited actually Samvardhana Motherson Sumi International Limited का ही एक सब्सिडरीज कंपनी है, जिसका नाम है मदरसन सुमी वायरिंग्स लिमिटेड। देखिए इस कंपनी को डीमार्ज किया गया और डीमार्ज करने के बाद इस कंपनी के ऊपर एक्स्ट्रा बेनिफिट हमें हर लोगों को मिला, जितने, जितने सारे लोगों के पास संवर्धना मदरसन सुमी कंपनीज थे तो उसकी डायरेक्टली फायदा यहाँ पे मिला है। उसके बाद मैं बार-बार आपको बोला था कि इस कंपनी का जो स्ट्रेंथ है वो आपको फ्यूचर में जरूर दिखेगा, क्योंकि इस कंपनी का जो स्ट्रेंथ इसीलिए मैं बार-बार बोलता हूँ क्योंकि कंपनी का जो बिजनेस मॉडल्स है वे मैं पहले भी आपको मेंशन करके दिया कि कंपनी ईवीज मार्केट को भी धीरे-धीरे करके पूरा का पूरा कैप्चर किया और कंपनी का अप टू फाइव इयर्स तक कंपनी का बहुत सारे प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट कंपनी ने एक्वायर कर चुके हैं। पाँच साल तक कंपनी को पीछे मुड़ के नहीं देखना पड़ेगा। इसका मतलब ये नहीं कि पाँच साल के बाद वो हाथ, हाथ में हाथ रखकर बैठेंगे। तो अभी तो जो फिलहाल जितने सारे प्रोजेक्ट मिला वो कंपनी का पाँच साल तक कंपनी आराम से खुद को सस्टेन कर पाएंगे और अच्छा खासा प्रॉफिटेबिलिटी भी कर पाएंगे। तो कंपनी के ग्रोथ के बारे में बात करें तो कंपनी का वैल्यूएशन थोड़ा सा हाई है, बुक वैल्यू एकदम, एकदम लो में है और कंपनी का डिविडेंड भी, डिविडेंड यील्ड भी देखने को मिला। हर एक लाख शेयर में कंपनी आपको एक हज़ार का आपको डिविडेंड कंपनी ने दिया है। तो कंपनी के return of equity, return of capital employed भी अच्छा खासा लेवल में देखने को मिला और कंपनी एकदम ना के बराबर डेप लेकर चल रहा है और कंपनी एनुअली भी अच्छा खासा इनकम किया और प्रोमोटर के पास 61% का होल्डिंग है। ओवरऑल बात करूँ कंपनी का जो चार्ट पैटर्न यहाँ पे पी रेशियो के हिसाब से बन रहा है, अगर ध्यान दीजिएगा एक टाइम पी रेशियो कब कहाँ पे चला गया था, 63 तक चला गया था और उसका टाइम कौन, कौन सा था, वो टाइम था सेप-, सितंबर मान में और 2022 में। उसके बाद देखिए पी रेशियो में करेक्शन हुआ और पी रेशियो लो किए थे 48 के आसपास और 17 मार्च में, और उसके बाद थोड़ा सा जंप किया और फिर से वो करेक्शन किया और फिलहाल के लिए पी रेशियो उसी रेंज के ऊपर फंसे हुए हैं। तो कंपनी के जो क्वार्टरली रिजल्ट है उसके बारे में बात करें तो कंपनी इस बार अच्छा खासा रिजल्ट किया। पिछले सालों के क्वार्टर के तुलना से कंपनी का जो प्रॉफिट मार्जिन है वो प्रॉफिटेबिलिटी मार्जिन भी बढ़ चुके हैं। हाँ, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन का जो परसेंटेज है यहाँ पे कम हुआ, उसके पीछे कारण भी है। जो कारण मैं आपको बता दूं कि कंपनी का जो एक्चुअली सेल्स है, ईयर ऑफ ईयर का ग्रोथ का जो सेल्स है वो तो ठीक ठाक है, दस परसेंट से बारह परसेंट बन चुके हैं, मगर एक्सपेंस जो है वो यहाँ पे देखिए बढ़ चुके हैं। मटेरियल कॉस्ट जो है वो बढ़ चुके हैं, सिक्सटी फोर परसेंट से आसपास कंपनी का मटेरियल कॉस्ट था वो बढ़ के हो चुके हैं सिक्सटी सेवन परसेंट के आसपास। तो ये जो ग्रोथ है, इस ग्रोथ मतलब ये जो इंक्रीजिंग है, इसके कारण स्टॉक के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर देखने को मिला।
तो ओवरऑल बात करूँ इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो देखिए F I S, D S, public हर कोई इस कंपनी के ऊपर रहना चाहते हैं। तो इस कंपनी के जो शेयर होल्डर है उसके बारे में डिस्कशन करूँ, देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में आपको दिखेगा कि कंटिन्यूसली यहाँ पे क्या हो रहा है, बाइंग हो चुके हैं। सर इस क्वार्टर में कंपनी के ऊपर क्या हुआ, बड़ा से माल बेचा गया। हाँ, जितना माल बेचा गया वो अच्छा खासा माल यहाँ पे बेचा गया, क्योंकि यहाँ पे चार्ट पैटर्न वही बता रहा है कि कंटिन्यूसली देखिए यहाँ पे बाइंग होने के बाद, कंटिन्यूसली बाइंग होने के बाद एक अच्छा खासा लेवल यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। तो मैं आपको लेवल भी मेंशन किए थे कि ये जो रेंज है, ये रेंज यहाँ पे देखिए एक वी शेप का रेंज यहाँ पे बना था। एक्चुअली यहाँ पे जो रेंज बना, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे एक आ, से हेड एंड शोल्डर जैसे पैटर्न बनाया, तो छोटा सा हेड एंड शोल्डर जैसे पैटर्न बनाया और इस हेड एंड शोल्डर पैटर्न में मैं आपको मेंशन किया था, यहाँ पे जो हेड बना उस हेड को आप मार्किंग कर लेना और उस हेड के हिसाब से आपको टारगेट मिल सकता है। तो टारगेट किस लेवल तक मिलेगा आप ध्यान दीजिएगा, जो टारगेट है वही लेवल तक टारगेट आपको मिलेगा जो लेवल में पहले भी आपको मेंशन करके रखा था, जो लेवल इसका स्ट्रॉन्ग एक रेजिस्टेंस है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे एंटी लेवल इस कैंडल के ऊपर आपको देखने को मिला, क्योंकि यहाँ पे जो ब्रेकआउट है इस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया और इस कैंडल ने आपको कंफर्म किया, तो उसके ऊपर एंटी लेवल बना और टारगेट लेवल इस लेवल तक जरूर जाएगा। तो यहाँ पे अगर मैं इस लेवल से एंटी लेवल से अगर टारगेट तक देखूँ तो अराउंड इलेवन परसेंट का गेन आपको मिल सकता है। देखिए मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं आपको सारी चीज़ एज ए एजुकेशन पर्पस में बता रहा हूँ, आप सीखते जाइए, आपको खुद पता चलेगा कि आप कहाँ से आपको एंट्री लेना है और किस जगह पे आपको एंट्री बनेगा, एज ए टारगेटिंग लेकर आप काम कर सकते हैं। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूंगा उसका नाम है एफएल इंडिया लिमिटेड। देखिए एफएल इंडिया लिमिटेड आप सभी जानते हैं इंडिया की एक पॉपुलर कंपनी है, जिसके माध्यम से आप देखा जाए तो इंटरनेट का मैसेजिंग सेक्टर, ईमेल सेक्टर, साथ ही साथ एडवर्टाइजमेंट सेक्टर, ये सारे सेक्टर के ऊपर कंपनी काम करता है। एक आईटी सेक्टर कंपनी होने के नाते भी इस कंपनी का जो ग्रोथ है वो लगातार लगातार इंक्रीज हुआ, मगर अभी फिलहाल के लिए कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो लगातार लगातार डाउन साइड में देखने को मिला। ऐसे नहीं कि कंपनी में स्ट्रेंथ नहीं है, कंपनी में रिटर्न ऑफ इक्विटी भी अच्छा खासा है, रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड भी अच्छा खासा है, पी रेशियो थोड़ा सा हाई है तो इसलिए थोड़ा सा करेक्शन आपको देखने को मिला। जीरो डेप्ट कंपनी है, कंपनी अच्छा खासा काम कर रहा है, जीरो डेप्ट कंपनी है। और आप देखेंगे कंपनी के जो स्ट्रेंथ है वो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट है वहाँ पे आपको सब कुछ दिखेगा। देखिए 315 करोड़ के आसपास सेल किए थे, इस बार 350 करोड़ के ऊपर सेल इंक्रीज किया। एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में रखा, इसलिए कंपनी का जो प्रॉफिट है वो 18% से 19% तक हो चुके हैं। इसका मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है यहाँ पे अच्छा खासा इंक्रीजिंग देखने को मिला। और अभी इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो देखिए प्रोमोटर से लेकर इंस्टीट्यूशन भी इस कंपनी के ऊपर टिके हुए हैं और इंस्टीट्यूशन भी इस कंपनी के ऊपर बाइंग करके रखा है, क्योंकि इस कंपनी के जो स्ट्रेंथ है अपकमिंग ईयर्स में, अपकमिंग फ्यूचर में अच्छा खासा आपको देखने को मिल सकता है। तो रही बात कंपनी के आ, कुछ पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो देखिए इस बार कंपनी ने तो सारे हद कर पार कर दिया। कंपनी सबसे ज़्यादा कंपनी के ऊपर म्यूचुअल फंड वाले ने क्या किया, बाइंग किया, करीबन करीबन 18 लाख से भी ज़्यादा क्वांटिटी यहाँ पे उठाई गया। तो इतनी बड़े क्वांटिटी यहाँ पे उठाया गया, तो इतने बड़े सॉरी अठारह लाख से भी ज़्यादा यहाँ पे टोटल जो इंक्रीजिंग देखने को मिला वो बहुत शानदार लेवल्स का है और उसी के चलते कंपनी के ऊपर एक शार्प मोमेंटम देखने को मिला। आप देखेंगे वॉल्यूम किस तरीके से हो रहा है। मैं पहले भी आपको मेंशन किया था, जो मेंशन आपको मैं यहाँ पे यहाँ पे बार बार आपको बोला था कि दो लेवल्स में आपको दिया था। यहाँ पे फर्स्ट लेवल दिया था कि इस लेवल में कुछ टाइम वॉल्यूम क्रिएट किया और उसके बाद ब्रेकआउट हुआ, तो इस लेवल में एंट्री था और यहाँ पे टारगेट था। फिर से यहाँ पे इस लेवल में एंट्री दिया और यहाँ पे टारगेट यहाँ पे वन वन जीरो नाइन तक टारगेट जाएगा। तो टारगेट जाने के बाद थोड़ा सा टाइम यहाँ पे अगर बिताने के बाद फिर से ब्रेकआउट हुआ तो बड़ा सा एक रैली दिखेगा और वो जो रैली रहेगा वो सबसे बड़ा रैली रहेगा और ये पे अच्छा खासा आपको गेन मिलेगा। अराउंड अराउंड टारगेट रेशियो रहेगा वन टू नाइन फोर के आसपास, वन टू नाइन फाइव के आसपास। तो डायरेक्टली अभी एंट्री मत लेना, थोड़ा सा मैं कहूँगा इस रेंज को ब्रेकआउट करने के बाद थोड़ा सा वॉल्यूम यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा और अगर डायरेक्टली जाकर ब्रेकआउट हो जाता है तो रिवर्सल करेगा और उसके बाद रिटेस्ट में हम लोग एंट्री लेंगे। यहाँ पे डायरेक्टली एंट्री नहीं लेंगे क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टली एंट्री लेंगे तो हम फंस भी सकते सकते हैं। इस तरीके से ट्रैप में फंसाया जाता है रिटेल पब्लिक को। तो प्लीज़ जल्दबाजी मत करना, फोमो बाइंग मत करना, तो इंतजार करके काम करना। तो लास्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूंगा जिसका नाम है BALAJI AMINES। तो इसके ऊपर मैं बहुत दिनों से बार बार मैं आपको बोल रहा था कि इस कंपनी में एक अच्छा खासा ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ग्रोथ मिलने का जो चांसेस है वो मैं इसलिए बार बार बोल रहा था क्योंकि कंपनी में एक आ, मेरा सबसे ज़्यादा स्ट्रेटजीज बेस्ट स्ट्रेटजीज है वी ट्वेंटी स्ट्रेटजीज यहाँ पे कंपनी के ऊपर क्रिएट हुआ था। मैं इस स्ट्रेटजीज में आपके साथ शेयर करता हूँ, चलो मैं आपको दिखाई देता हूँ। देखिए यहाँ पे कंटिन्यूसली क्या किया कंपनी ने, सेल ऑफ किया और सेल ऑफ जो हो रहा था और वो सेल ऑफ अगर देखेंगे तो मैं यहाँ पे एक मार्किंग आपको करके दे रहा हूँ और भी आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ये जो ब्लैक कलर का लाइन दिख रहा है वो 200 डेज ईएमए के नीचे है। देखिए इस कंपनी ने जो ट्रेड बनाया तो मेरे फेवर में क्यों हुआ, क्योंकि मेरे फेवर में नहीं, स्टॉक मार्केट के रूल्स के हिसाब से हुआ। क्योंकि देखिए 200 डेज ईएमए, साथ ही साथ 50 डेज ईएमए और 20 डेज ईएमए, सारे ईएमए के नीचे यहाँ पे ट्रेड बना और इसी जगह से कंपनी क्या किया, कंटिन्यूसली बूम किया और वो भी वी ट्वेंटी स्ट्रेटेजीज को मेंटेन किया। अगर वी ट्वेंटी स्ट्रेटेजीज नहीं जानता है तो आप मुझे कमेंट करिएगा, जितने सारे ईएस आएंगे तो इसके ऊपर इन डेप्थ में आपको एनालिसिस करके दूंगा कि इस तरीके से स्ट्रेटेजीज बनता है तो आपको एंट्री लेवल कहाँ पे मिलेगा और कहाँ पे एग्जिट मिलेगा। देखिए मैंने यहाँ पे एंट्री लिया और मेरा टारगेट के आसपास ही है, तो टारगेट मिलेगा तो मुझे कितना परसेंट का गेन होगा। अगर इस लेवल से मैं इस लेवल तक देखूँ तो मुझे टारगेट मिलेगा करीबन करीबन थर्टी परसेंट के आसपास और वो भी थर्टी डेज के अंदर अंदर। तो सोचिए तीस दिन के अंदर अंदर थर्टी परसेंट रिटर्न मिलना कोई इतना कम नहीं है, बहुत बड़ी बात है। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी के ऊपर जरूर फोकस रखिएगा। अभी फिलहाल के लिए कोई एंट्री मत लीजिएगा, थोड़ा सा इंतजार करिएगा। इस लेवल के ऊपर एंट्री टच करने के बाद क्या करते हैं कंपनी, वॉल्यूम करते हैं क्या फिर से गिरावट होता है, उसके ऊपर एंट्री हम लोग जरूर लेंगे। तो फिलहाल के लिए कोई एंट्री लेवल मत लेना। उसके नेक्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में एनडीआर ऑटो कंपोनेंट्स लिमिटेड। तो एनडीआर ऑटो कंपोनेंट्स लिमिटेड एक ऑटो सेक्टर का कंपनी है। इस कंपनी में अच्छा खासा एक ग्रोथ आपको देखने को मिला, तो इसलिए कंपनी का जो प्रमोटर है उन्होंने वन इस टू वन का यहाँ पे बोनस अनाउंसमेंट कर चुके हैं। तो इसके बोनस पाना चाहते हैं तो इसके ऊपर डिटेल्स वीडियो पाना चाहते हैं तो मुझे जरूर कमेंट करना, और इस तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। और वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था, मेरा काम है आपको सिखाना, आपका काम है सीखना। सीखते जाइए और फ्यूचर के लिए इंडिया का ग्रोथ भी होगा, आपका अगर ग्रोथ होगा तो। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।